नमस्कार नाकपूर हलचल में आपका स्वागत है तो आईए नजर डालते हैं नाकपूर की विविध हलचल पर गुर्वार की रात महाराश्टर की राजनिती में एक व्यक्ति ऐसा होगा जो चैन की नीन सोया होगा वहें शिवसेना के मुख्या उधव ठाकरे इसलिए नहीं कि वह सीएम पच से दूर हो गया बलकि इसलिए कि बिजेपी का मुख्यमंत्री फिर नहीं बन पाया बागी ही सही लेकिन एकना चिंदे के रूप में एक शिवसेनिक के सीएम बन जाने के बार एक बार फिर से ये सिद्ध हो गया कि भारत भर में अपनी कुटनी तिक चालो से बड़ी बड़ी मजबूत सरकार को उखाड़ फेकने वाली बिजेपी के दिल्ली के चानक या महराश्र के मामले में तिसरी बार फेलो गए सनद रहे कि 2014 में शिवसेना से विधान सभा चुनाओ के ठीक पहले यूती तोड़ कर बिजेपी ने बाजिमारी थी उस समय भी उसके पास परियाप नंबर नहीं आये थे और कुछ समय बाद शिवसेना को सरकार में शामिल करना पड़ा था बिजेपी ने बेमन से ही सही लेकिन 2019 में शिवसेना के साथ यूती करके पहले लोगसभा और फिर बाद में विधान सभा का चुनाओ लड़ा था लोगसभा में शिवसेना को फाइदा हुआ और विधान सभा में बिजेपी को नुकसान पार्टी को मात्र 106 सीटों पर संतोष करना पड़ा और शिवसेना ने 2014 के तुलना में साथ सिटे कम लेकर अपना स्कोर 55 पर रखा कैंसर मुक्त महाराष्ट अभियान के अंतरगत भाचपा जैन प्रकोष्ट महाराष्ट के सहकार्य से विधर्ब सेवा समिती के संयोजक में डॉक्टर दिवस के उपलक्ष में निशुल्क कैंसर जान शिविर का आयोजन वन्दे मात्रम जन्स्वास्त केंद्र संत्रा मार्केट बजरिया में आज आयोजित किया गया है यह अभियान में अभी तक 104 कैम के साथ 10,000 महिलाव एवं पूरुशों की जान चुचुगी है इस निशुल्क कैंसर जान शिविर का लाब जादा से जादा लोग उठाय इस आशे का आवाहन विदर्ब सेवा समिती के सचिव अशोक गोयल एवं टीम ने किया है इस शिविर के बारे में अधिक जानकारी समिती के सदस्य डॉक्टर सिमान धर मारवट कर डॉक्टर पारेक एवं समिती के सहसचिव प्रशान माने कर जैन से प्राप्त की जा सकती है सावनेर सित अरविन इंडो पब्लिक स्कूल हेती बुधवार को ग्रिश्मकालीन अवकार समाप्त होने के बाद कक्षा पहली से आठीवी तक के विद्यार्थियों का पहला दिन आनन में रहा स्कूल खुलने के पहले दिन उत्सव जैसा माहुल था विद्यार्थियों के लिए एक सुन्दर कारेकरम का आयोजित किया गया था जिसकी अध्यक्षता स्कूल के प्राचार या राजेंद्र मिश्र ने की तथा मंच संचालन मिनाक्षी वैद्य ने किया स्कूल आये विद्यार्थियों की खुशी का ठीकाना नहीं रहा सहपाथियों की एक दुसरे से स्कूल में मुलाकात हुई बच्चों के चहरे पर पहले जैसी खुशी नज़र आई सभी शिक्षक शिक्षिक आओ ने स्कूल में बच्चों का भव्व स्वागत किया गित और नृत्य के साथ विद्यार्थियों का स्वागत किया स्कूल के प्राचार या एवं कक्षा दसवी के विद्यार्थियों ने कक्षा पहली एवं दुसरी के विद्यार्थियों को गुलाब के फूल दे कर स्वागत किया अर्विन बाबु देश्मुक प्रतिष्ठान के कार्यकारी अध्यक्ष एवं पूर्व विधायक डॉक्टर आशिश देश्मुक ने स्कूल के उपक्रम की सरहना की महत्मा गांदिय अंतराश्य हिंदी विश्वविद्याले द्वारा गृष्मकालीन बैडमिंटन प्रशिक्षन शिविर का आयोजन 20 मई से 3 जुलाई 2002 तक किया गया था जिसका समापन समारोह सोमवार 4 जुलाई को शाम 5 बजे दूर शिक्षा निदेशालय में कुलपती प्रोफेसर रजनीश कुमार शुकल की अध्यक्षता में आयजित किया है वेस्टन कोलफिल्ड लिमिटेड में 16 से 30 जुन 2022 तक मनाए गये स्वच्षता पकवाड़े का समापन समारोह गुरवार 30 जुन को वेस्टन कोलफिल्ड लिमिटेड मुख्याले में आयजित किया गया कारेक्रम के अध्यक्षता महाप्रबंदक पी नरेंद्र कुमार ने की अपने सारगर्बित उद्बोदन में पी नरेंद्र कुमार ने ये स्वच्षता पकवाड़ा सफाई कर्मियों को समर्पित किया उन्होंने सफाई कर्मियों के समाज में योगदान की प्रशंसा करते हुए कहा कि उनके कार्य से न केवल आसपास का परिसर स्वच एवं सुन्दर रहता है बलकि लोग विमारियों से भी सुरक्षित रहते हैं उन्होंने सभी उपस्तित सफाई कर्मचारियों का उनके अच्छे कार्य के लिए आभार माना। समापन समारों में विभागाध्यक्ष ए एन वर्मा और मुख्य प्रबंधक स्पी तिवारी विशिश्चातिती के रूप में उपस्तित थे। को पारितोशिक दे कर सम्मानित किया गया। इस प्रयास में कल्यान विभाग का त्यंत महत्व पुरुण योगदान रहा। कारेक्रम का संचालन कल्यान विभाग के बाबा खान ने किया। अफलता तभी मिलेगी जब छात्र पाठ्यक्रम में प्रासंगिक विश्यों की जानकारी प्राप्त कर पुर्ण आत्म विश्वास के साथ परिक्षा देंगे। इस आशय का आवाहन संभागा युक्तर डॉक्तर माध्वी खोडे चवरे ने किया। शहर में डॉक्तर बाबा सहाब आमबेटकर अनुसंधान एवं प्रशिक्षन संस्थान के क्षेत्रिय कार्यालाई द्वारा सामाजिक न्याय भवन के सभागार में एक दिवसिय प्रतियोगी परिक्षा मागदर्शन सम्मिलन का आयोजन किया गया था। इस सम्मिलन में वे छात्रों को मागदर्शन कर रही थी। नाकपुर शहर में प्रतिबंधित प्लास्टिक के संबन में शुक्रवार एक जुलाई से मनपा आयुक्त एवं प्रशासक राधाकृशन बी के निर्देशानुसार NDS टीम द्वारा कारवाई की जाएगी। परियावरन वन एवं जलवायू परिवर्तन मंत्राले की निर्देशानुसार 30 सितंबर 2021 से 75 माइक्रों से कम होगी मोटाई वाले प्लास्टिक सामगरी प्रतिबंधित है। 31 दिसंबर 2022 से 120 माइक्रों से कम की सभी प्रकार की मोटाई प्लास्टिक सामगरी प्रतिबंधित है। सजावट के लिए प्लास्टिक और पॉलिस्टाइनीन, मिठाई, का डबबा, आमंतरन पत्रिका, प्लास्टिक की छड़ियों के साथ, यर प्लग, गुब्बारा प्लास्टिक की छड़े, प्लास्टिक के जंडे, आइसक्रीम की छड़े, प्लेट्स कप, चमचा, कटलरी, चाकू, पीवीसी बैनर, सौ माइक्रोन से कम, अपशिष्ट और नरसरी बैक को छोड़ कर सभी प्रकार के प्लास्टिक बैक पात्र आधी पर प्रतिबन लगा दिया गया है। उपरोगत सभी प्रकार के प्लास्टिक का उपयोग पर यावरण के लिए अत्यंत हानिका रख है और उपयोग करताओ पर जुर्माना लगाये जाएगा। बैंक मिलकर ग्रामिंग शेत्रों में जागरुकता शेविर आयोजित करे। रहे है नागरिकों को निर्धारित समय के भीतर रिन उपलब्ध कर आये जाना चाहिए। इसके लिए बैंकरों और सरकारी एजंसियों को समन्वित तरीके से काम करना चाहिए। उन्होंने कहा कि सभी बैंकों को निर्धारित समय के भीतर अध्यतन रुण डेटा प्रस्तुत करना होगा। बैठक में स्मार्ट सिटी सलाकार बोट के सदस्य विदर्ब टेक्सपेस असोसियेशन के सचिव तेजिन्दर सिंग रेणू, ग्रीन विजल फाउंडेशन स्वयम सेवी संस्था के अध्यक्ष का उस्तब चाटर जी, सिविल लाइन्स रेसिडेंट असोसियेशन की अनुसिया काले चाबरानी, सेंटर फॉर सस्टेनेबल डेवलप्मेंट की लीना बुधे, वी एन आइटी के इन्फरा विभाग के दिन प्रोफेसर प्रशान डाइगवाने, स्मार्ट सिटी की कमपनी सचीव भानुप्रिया ठाकूर, इगवर्नेंस भाग के महावेवस्थापक डॉक नागपूर स्मार्ट सिटी द्वारा किया गया था, उन्होंने क्षेतर में हो रहे विभिन नविकास कारियों की जान करी दी, उन्होंने कहा कि नागरिकों की सुविधा के लिए स्मार्ट सिटी 50 अलग-अलग जगों पर पुरुशों और महिलाव के लिए 100 यनिट इट इसलिए मनपा के सभी टिका करण केंद्रों पर आज केवल को वैक्सिन का टिका उपलब्द होगा, टिका दोपहे दो बजे तक दिया जाएगा, टिका करण के लिए पंजी करण ऑनलाइन और ओफलाइन दोनों पधतियों से किया जा सकता है, साथ ही निगम के स्वास्त इसलिए पंजी करण के लिए जाते समय एक पंजी करूत मोबाइल फोन और पहचान पत्र साथ में रखने की अपिल की गई है। प्रतिक्रमण में कहा है जो परिणाम संसार के भाव तुम्हारे साथ चल रहे है, उसका अभाव हो और जो परिणाम मोक्षमार्ग की और अग्रसर नहीं हो रहे हो, अगर वो हो जाए तो मनुष्यन निश्यत ही मोक्षमार्ग में चलने में सक्षम होगा। बोधन में कहा अंतिम तिर्थांकर भगवान महाविर के शासन में हम सब विराजित है इस संसार में भटकाने वाले अपने परिणाम अविरत चालू रहते हैं भावों से भव का निर्मान होता है जो भाव बदलना चाहिए वो नहीं बदलते हमारे सामने रामचंद्रमोक्ष कंफेडरेशन ओफ ओल इंडिया ट्रेडर्स ने भारत में मेट्रो कैशन कैरी की व्यवसाइक प्रथाओं पर गंभिरा पत्ति जताई है और उस पर FDI नीती और नियमों के घोर और सपष्ट उलंग और कानूनों को दरकिनार करने का आरोप लगाया है विदेशी कंपनियों का भारत में व्यापार करने के लिए स्वागत है लेकिन साथ में कानूनों और नियमों का कड़ाई से अनुपालन न के जाने का भी आरोप मेट्रो के खिलाफ लगाया गया है कैट के महामंतरी प्रविंट घंडलवाल ने एक सम्वाध दत्ता सम्मեղन को संभोधित करते होई कहा कि भारत के व्यापारी कानूनों के उलंगन के माध्यम से अपने व्यावसाय पर किसी भी प्रकार का अत्तिक्रमन स्विकार नहीं करेंगे मेट्रो द्वारा कानून के उलंगन के कारण छोटे व्यापारियों के व्यावसाय विशेश रूप से किराना FMCG सामान उपभोगता टिकाउ वस्तूओ व्यक्तिगत उपयोग की वस्तूओ पर प्रतिकुल प्रभाव पड़ रहा है कैट के एक प्रतिनी धिमंडल ने केंद्रिय वानी जमंत्री प्यूश गोयल से मामले का ततकाल संग्यान लेने और उचित कारवाई करने का अग्रह किया है सुत्रो के अनुसार मेट्रो जर्मनी भारत के कारुबार को बेचने और भारत में अपने निवेश पर दस हजार करोड रुपे से अधिक का मुनाफ़ा कमाने की सोच रहा है CBI की नागपूर शाखा के मुखिया MS खान को बतौर उपर महा निरिक्षक पदोननती दी गई है इसी के साथ खान को नागपूर में ही तैनाती दी गई खान ने 2 अगस 2021 को नागपूर शाखा की कमान समाली थी अपने 11 महा के कारेकाल में उन्होंने 9 ट्रेंप किये है इन कारवाई में उन्होंने भारतिय राजस्व सेवा के अधिकारी मुकूल पाटिल आयोसी तथारेलवे के आला अधिकारियों को भी घूस लेते हुए पकड़ा नागपूर शाखा द्वारा काफी अंतराल के बाद किसी आयारेस को पकड़े जाने से इस कारवाई की देश भर में चर्चा हुई थी इस मामले की जांच में सिबियाई को प्रष्टाचार से जुड़ी कई एहम जानकारी मिली है इसी तरह तीन आयोसी अफसरों की गरफतारी से ओईल कंपनियों में फैला प्रष्टाचार भी सामने आया था इस कारवाई का भी व्यापक असर हुआ है ततकाली नदिक्षक संदिप तामगाडगे के बाद सिब्याई की नागपूर शाखा अपनी कारवाई को लेकर पहले दफा चर्चा में आई है खान ने सिब्याई को सामान लोगों तक पहुचाने के लिए कई कदम उठाए है शिक्षा संस्थान और विविन्न मंचों से नागरिकों को प्रष्टाचार की सुचना अत्वाशिकायत करने के लिए प्रेरिद किया जा रहा है खान ने सिब्याई की कई शाखाव में बखु भी काम किया है जी एच राइसोनी इंस्टिटूट ओफ इंजिनेरिंग और टेक्नोलोजी नागपुर को शिक्षा क्षेत्र में इंडिया's Most Trusted Brand of the Year Award 2022 प्राप्थ हुआ है पुरसकार समारों का आयोजन हाली में हिंदुस्तान Research Corporation नई दिल्ली, ब्रंट बेटर वा इंडिया News दिल्ली के सहयोग से द्वारका स्थित रैडिसन ब्लू होटेल में किया गया था जी एच राइसोनी Institute of Engineering and Technology नागपुर को ये पुरसकार विदर्ब के नीजी शैक्षनिक संस्थानों की श्रेणी में अपनी अनुसंदान गतिविद्यों की योजनाय कारवानवयन तथा उम्दा संचालन के लिए प्रदान किया गया है इस उतकुरुष्टता पुरसकार वितरं समारों में खाद्यवन आगरी उत्पादन वचुनाव मंत्राले के इमरान हुसेन तथा बॉलिवूड अभीने था अर्बास खान मुख्यातिती के रूप में उपस्तित थे कारिकर में डॉक्टर राहुल पेठे जी एचार आईएटी के निदेशक डॉक्टर विवेक कपूर के मार्ग दर्शन में तक्निकी शैक्षिक सुचनावी निमय और विकास के एक्षेत्र में संस्थान वारा के गए प्रयासों को प्रदर्शित करते हुए शोत प्रस्ताव की और से प्रस्तूत रिपोर्ट में उत्कृष्टता के श्रेणी में लखा गया इस सफलता पर निदेशक डॉक्टर कपूर ने रायसोनी ग्रूप आफ इंसिट्यूशन के अध्यक्ष सुनिल रायसोनी की और से मिले सहयोग वा माग दर्शन के लिए आभार व्यक्त किया इन केंदर की और से मधुली में इस मुरूती सभागरों में योग और स्वास्त विशय पर व्याख्यान का आयजन किया गया इस अवसर पर बतोर मुख्य वक्ता योगाचार ये संजे कटकमवार बोल रहे थे कारेक्रम की अध्यक्षता आयूरवेदाचार ये डॉक्टर खलाले ने कहा कि योग से चित्त की शुद्धी होकर संपूर्ण शरीर में उर्जा प्रांट तत्व संचारित होता है जिसके कारण हमें शक्ती उल्लास मिलता है और ठकान कम होती है मन और शरीर को संतुलीत के रखने में योग मदद करता है ध्यान धारणा यम नियमन हट य आधी द्वारा चित्त अंतकरण मन की शुद्धी होती है आयुर्वेद द्वारा शरीर शुद्धी के साथ मन की शुद्धी होती है आयुर्वेद स्वास्थ दिर्ग जीवन की कामना करता है दिन्चरिया रुतुचरिया एवं सात्वी कहार तथा विहार परलक्ष के इंद मुद्युर्पस की प्रादुर्थ को समभद्य करते हुए और सुविधाने के कारण घरों में बिना बैठे हुए है परिस्थितियु उपना एक कदम आगे बढ़ा कर मन्जिलत कवश्ण पहंचा tahe कोविड-19 महामारी से अब डरे नहीं उसका दटकर सामना करे। स्वस्ती मंतर के साथ छात्राओं पर पुश्पवर्शा करके उन्हें जीवन में सफलता प्रदान करने का अशिरवात दिया गया। साथी साथ छात्राओं को उनके पसंदिदा चॉकलेट्स बाटे गए। विद्यार्थियों की कक्षाओं को बहुत सुन्दर ढंग से रंगोली गुबारे और फुलो से शुशोबित किया गया। संस्था अध्यक्षा शोकुमार कृपलानी, सचीव राजेश लालवानी एवं स्कूल इंचाज वेद प्रकाश आर्या ने इस तरह के कारेक्रमों की खुले दिल से रसरहाना की। सरवत्र सरहाना की जारी है। इठाने के लिए टुकडों में बाढ़ कर कुछ विशेश और चुनिंदा ठेकेदारों को ही लाब पहुचाए जाने का आरोप मिनिसिपल कार्पोरेशन कॉंट्रेक्टर वेलफेर असोसियेशन के अध्यक्ष विजय नाइडू सहित कई ठेकेदार सदस्यों ने लगाया थ उलेखनिया है कि संगठन ने मनपा के इस लंबी भाग को लेकर ओनलाइन ट्रेंडर प्रक्रिया को दर्किनार किये जाने को लेकर मनपा आयुक्त राधाकृष्णन भी के पास शिकायत दर्श की थी संगठन ने शिकायत मिलते ही मनपा आयक द्वारा मुख्या भी अनता प्रदीप खवले को इस मसले की तुरन जांच कर ठेकेदार संगठन से चर्चा करने के आदिश दिये थे निर्देशों के अनुसार मुख्या भी अनता के कार्याले में ठेकेदारों से चर्चा की गई इस दोरान खवले ने कहा कि टेंडर की प्रक्रिया में किसी तरह का ब्रष्टाचा या धानली का मुद्दा नहीं है विकास कारे से जुड़े सभी टेंडर नियमों के अनुसार दिये जा रहे है बारिश के साथ ही कुरोना संक्रमन भी बढ़ता नजर आ रहा है जिस दिन टेस्टिंग अधिक संख्या में होती है उस दिन पॉजिटिव भी बढ़ जाते है इसका मतलब साफ है कि अधिक अधिक नमलों की जांज करने पर जादा से जादा संक्रमित मिलेंगे 24 गंटे के बीतर जिले में 74 नए संक्रमित मिले इनमें सबसे अधिक सिटी में 44 पाए गए हाला कि होम आइसुलेशन में रहे कर उपचार करने और ठीक होने वालों की संख्या अधिक है बारिश के दिनों में संक्रमन टेजी से फैलता है यही वज़ा है कि अब सावधानी और सतरक्ता जरूरी हो गई है वही सर्दी जुकाम और खासी होने पर मनमज़े से औशद उपचार उचित नहीं है 24 गंटे के भी तर जिले में कुल 1938 लोगों की जांच की गई जांच का दाइरा बढ़ने से पॉजिटिव भी बढ़ रहे है जो कि भविश्य के लिए अच्छे संकित नहीं है फिलहाल जिले में 444 एक्टिव किसिस है इन में 434 होम आइसोलेशन में रहे कर उपचार करा रहे है इस बार ऑक्सिजन की कमी वाले मरीज नहीं है सबता भर तक उपचार के बाद अधिकांश संक्रमीत कोरोना मुक्त हो रहे है यातायाद पुलीस ने मोटर वाहन अधिनियम के विभिन धाराओ के अंतरगत कुल मिलाकर 3314 वाहन चालोकों पर कारवाई की और उनसे कुल मिलाकर 154 रुपे का जुर्माना वसुला इसे तरह जुआ अधिनियम के अंतरगत 9 मामलों में 7 रुपे को गिरफतार किया गया और उनसे 5,71,000 रुपे का सामान जब किया गया है उपरोक्त सभी ऑपरेशन सयुक्त रूप से नापूसिटी पुलीस द्वारा किया गये थे ट्राफिक विभाग नहीं आवाहन किया है कि नागरीक वाहन चलाते समय वाहन से संब्धित सभी दस्ताविज अपने पास रखे तो नापपूर हलचल में आज इतना ही आप से कल फिर मुलाकात होगी तब तक देखते रहिए वीके वीडियोस नमस्कार